नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं नित्यानंद वैष्णव दास और Mayapur Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम लोग malai ladoo बनाना सीखेंगे सबसे आसान तरीके से। कैसा बना सकते हो मैं आपको दिखाने वाला हूँ। ये बहुत ही अच्छा शानदार टेस्टी फुल स्वीट है। सो चलिए फटाफट शुरू करते हैं। सो malai ladoo बनाने के लिए मैं सबसे ले लिया एक बर्तन और बर्तन में डाल दिया मैंने शुगर पाउडर। देखिए ये malai ladoo बनाने के लिए हमको तीन चीज़ चाहिए, वो है sugar powder, milk powder and butter. So मैंने 400 ग्राम शुगर पाउडर लिया और 400 ग्राम मिल्क, मिल्क पाउडर है और 400 ग्राम बटर है। सो आप ध्यान रखें, आप जो बटर यूज़ करना है आपको वो है बिना सॉल्ट वाला। एक तो सॉल्ट वाला बटर मिलता है और बिना सॉल्ट वाला ये लड्डू बनाने के लिए चाहिए हमको। आप सॉल्ट वाला भी बना सकते हैं, लेकिन उतना टेस्ट नहीं आता, इसलिए बिना सॉल्ट वाला बटर चाहिए आपको। सो मैंने इधर देख सकते हैं 400 ग्राम बटर ले लिया, इधर 100-100 ग्राम का 4 पैकेट हैं। सो अभी उसको छोटा-छोटा पीस करके हम उसमें डाल देंगे। पहले मैंने थोड़ा बड़ा-बड़ा काटा था, अभी और छोटा काट रहा हूँ ताकि मिक्स करने में आसान होगा और जल्दी हो जाएगा। तो इस इधर मैंने छोटा-छोटा पीस करके देखिए सारे बटर डाल दिया। अभी उसको करते हैं मिक्स। आप अच्छे से उसको मिक्स करिए, कोई घाई घाई नहीं है। और इस, इस ये लड्डू बनाने के आपको कोई चीज़ पकाने का ज़रूरत नहीं है, ये सब कच्चा, मतलब milk powder, sugar powder, butter mix कर दीजिए और इसको बढ़िया से मिक्स करिए। आप कोई जल्दीबाजी मत करिए। देखिए इसको आप आराम आराम से मिक्स करते रहिए, आप, आपको पता चलेगा धीरे धीरे वो ऑटोमेटिक उसमें पानी आएगा, थोड़ा मिक्स हो जाएगा, क्योंकि बटर जैसा ही पिघलेंगे ना वो बढ़िया से मिक्स हो जाएगा, थोड़ा सा गीला गीला टाइप का हो जाएगा। सो आपको ज़्यादा भी मिक्स नहीं करना तो बहुत ज़्यादा ही गीला हो जाएगा, उसके बाद लड्डू बनाने में मुश्किल हो जाएगा आपको। तो ये बात कभी ध्यान रखने का। और शुगर पाउडर थोड़ा दाना दाना रहता है कोई कोई, तो उसको आप ध्यानपूर्वक उसको पूरा मैश करना है, मिक्स करना है, दाना दाना नहीं रहना चाहिए। आप चाहिए तो पहले ही ना शुगर पाउडर को अच्छा से और थोड़ा सा पाउडर कर लीजिए, क्योंकि वो बाहर से जो लेके आते हैं हम वो थोड़ा दाना दाना भी रहता है, गाढ़ गाढ़ रहता है, तो उसको आपको पूरी तरह से मिक्स करना है उसके साथ, ऐसा दिखना नहीं चाहिए। आप देख सकते हैं वाइट वाइट इधर देख रहे हैं छोटा छोटा बॉल जैसा, तो उसको आप सबको मिक्स करना है। सो इधर देख सकते हैं लगभग मिक्स हो गया, पूरी अच्छे तरह से मैंने मिक्स कर लिया। ये लड्डू बनाने के लिए रेडी है, बट अभी भी 100% रेडी नहीं हुआ है, 80% हो गया। आपको मैं दिखा देता हूँ, देखिए। और थोड़ा सा उसको मैश करेंगे हम, मिक्स करेंगे, लेकिन ज़्यादा नहीं करने का तो ज़्यादा गीला हो जाएगा। सो और थोड़ा सा मिक्स करने के बाद ये ऑलरेडी हो गया। ये अभी लड्डू बनाने के लिए पूरा तैयार हो गया, रेडी है। सो अभी हम लड्डू बनाएंगे। और आप सभी से मैं रिक्वेस्ट करता हूँ ये वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर देना, और हमारे वीडियो आप पहली बार देख रहे हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, ताकि आपको मिलते रहेगा ऐसा नया नया वीडियो। और फेसबुक पे देख रहे हैं तो ज़रूर फॉलो कर लेना, ताकि आपको ऐसा नया नया वीडियो आपको मिलते रहेगा और सबसे आसान तरीके से मैं दिखाता हूँ। सो देख सकता है ये लड्डू बन रहा है, ये पूरा थोड़ा सा लीजिए आप, आपको आप कोशिश करिए एक ही साइज़ का बनाने के लिए, और गोल बनाने का कोशिश करिए, फुटबॉल जैसा गोल बनाने का। बट हमारा ये अभी तक रेडी नहीं हुआ, उसमें हम डालेंगे थोड़ा सा इलायची पाउडर।
इलायची पाउडर डालेंगे थोड़ा खुशबू के लिए। सो फिर से इलायची पाउडर डालने के बाद फिर से हम मिक्स करेंगे उसको अच्छी तरीके से, क्योंकि इलायची पाउडर अच्छे से मिक्स होना चाहिए और थोड़ा खुशबू आता है, ये डालना ज़रूरी है। देखिए ये रेसिपी में छोटा छोटा चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। ये जो थोड़ा सा इलायची पाउडर अगर नहीं डालेंगे तो आपको वो जो फ्लेवर है, वो खुशबू है, वो नहीं आएगा। सो आपको ये सब ध्यानपूर्वक देखना है, कोई भी छूटना नहीं चाहिए। सो इलायची पाउडर डालने के बाद देखिए अच्छे तरीके से मैंने मैंने मिक्स कर लिया। अभी सीधा उसको बनाते हैं। सो ये देख सकते हैं मैंने हाथ में थोड़ा सा ले लिया और एक ही हाथ से आप पहले उसको गोल बनाने का कोशिश करिए तो और थोड़ा सा प्रेशर डालिए उसमें ताकि उसमें गैप ना रहे अंदर। और उसके बाद उसको गोल गोल घुमाते रहिए दोनों हाथ का बीच में रख के। और देखिए एक एक शेप जैसा आ जाएगा, गोल जैसा आ जाएगा, बॉल जैसा। देखिए आप वो भी ध्यान रखने का, आपको टेढ़ा मेढ़ा नहीं बनाने का, प्रॉपर तरीके से बनना चाहिए। आप देख सकते हैं मैंने और एक बना के आपको दिखाता हूँ। पहले थोड़ा सा इसमें से लीजिए और उसमें एक हाथ में बनाइए, प्रेशर डालिए ताकि उसका अंदर गैप ना रहे। और ऐसा होने के बाद आप दोनों हाथ में लीजिए उसको और फिर गोल गोल उसको घुमाइए। ऐसा ही हाथ घुमाने से आप देखेंगे उसमें एक गोल जैसा हो जाएगा, शेप जैसा आ जाएगा, फुटबॉल जैसा। ये बहुत ही आसान तरीके से बनाने का, कोई मगजमारी नहीं है। आप देख सकते हैं ये बन रहे हैं, बहुत ईजी है। और आप ये ध्यान रखना क्योंकि जो बना रहे हैं आप स्वीट वो एक ही साइज़ का हो, एक बार छोटा एक बार बड़ा, तो देखने में अच्छा नहीं लगेगा। सो ये मेज़रमेंट में आपको चाहिए, थोड़ा थोड़ा करके लीजिए एक ही माप का और उसके बाद बनाते रहिए ऐसा कंटिन्यू। सो इधर देख सकते हैं मैंने एक ही साइज़ का बना रहा हूँ। सो आपको भी एक ही साइज़ का बनाने का कोशिश करना है और आपको आता है तो बहुत बढ़िया। सो ऐसा करके सारे बना लीजिए। और हैं आपको चाहिए तो आप कम कंटेंट में भी ले सकता है, सौ सौ ग्राम क्या पचास पचास ग्राम का भी बना सकते हैं आप। सो पूरा लड्डू बनाने के बाद उसमें हम काजू ऐड करेंगे। आप देख सकते हैं आधा टुकड़ा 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 वाला हम काजू इसमें डाल दिया उसका ऊपर। सो बहुत ही शानदार स्वीट बन गया हमारा। सो स्वीट बन के रेडी है। और दोस्तों आप सभी से मैं रिक्वेस्ट करता हूँ ये वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर देना और हमारा वीडियो आप पहली बार देख रहे हो तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करना। सो मिलते हैं ऐसा नया नया वीडियो के साथ, तब तक राधे राधे।